डियर फ्रेंड्स, ये एमपी बोर्ड का हाई स्कूल का यानी टेंथ क्लास का हिंदी स्पेशल का क्वेश्चन पेपर है। चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे आपके। और मैं बता दूं आपको, इसी वीडियो के प्लेलिस्ट में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएगी एमपी बोर्ड की, तो वहां से आप सारे पेपर्स देख सकते हैं। 2020 के, 19 के, 18 के सारे के सारे क्वेश्चन पेपर्स हमने डाल दिए हैं, आप उनको देख सकते हैं। अगर आपको कोई भी लिंक में नहीं दिक्कत आती है, नहीं मिलता है, तो आप हमें कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपको बता दूँ, अपने टॉपर्स की कॉपियाँ भी देखना बिल्कुल ना भूलें। तो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिए हैं जो एक एक मार्क्स के हैं। तो सबसे पहले आपका जायसी प्रतिनिधि कवि हैं, किसके कवि हैं? तो ये है प्रेम मार्गी शाखा के। दूसरा है गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक हैं, तो वो कौन थे? तो अ ऑप्शन सही था इसमें, राम वृक्ष वैनी। तीसरा है अमरकंटक की केंद्रीय सत्ता है, तो वो क्या है? नर्मदा। इसके बाद में चौथा क्वेश्चन जो पूछा गया है, जो पुरुषों में उत्तम है उसके लिए एक शब्द आपको चुनना था, तो वो हो जाएगा पुरुषोत्तम। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया था आपसे, संचारी भाव की कुल संख्या मानी जाती है, कितनी संख्या होती है? तो तैंतीस होती है उसमें। उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो सबसे पहला, आधुनिक हिंदी कविता का प्रारंभ संवत सन 1900 से माना जाता है। ग्रीन कलर में हमने कर दिया इसको हाईलाइट। दूसरा है बैल की बिक्री के महाजन का ज्वाला प्रसाद नाम था, ठीक है, ज्वाला प्रसाद। तीसरा है सुश्रुत संहिता में शल्य यंत्रों की संख्या 101 बताई गई है, 101 इसमें राइट आंसर आएगा। चौथा है जिस समास में दोनों पद प्रधान हो वहाँ द्वंद्व समास होता है, बिल्कुल आंसर सही है, द्वंद्व समास। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है रसयुक्त वाक्य ही काव्य है, तो यहाँ पे काव्य ऑप्शन आ जाएगा आपका, ठीक है। तो हमने यहाँ पे आपको हाईलाइट कर रखे हैं। अब आ जाइए सत्य असत्य की जांच करनी थी, तो बिहारी की भाषा साहित्यिक ब्रज है, तो बिल्कुल सही बात है, सत्य है ये। कृष्ण की राजनीतिक बुद्धि अद्भुत नहीं थी, तो यहाँ पे ये असत्य है, क्रॉस कर दिया हमने। थके हुए कलाकार से कविता है, बिल्कुल कविता है ये, तो ये सत्य है। संधि के चार भेद या प्रकार होते हैं, तो ये असत्य है। और पांचवा जो पूछा गया था, उल्लाला एक मात्रिक छंद नहीं है, तो ये भी असत्य है, वो छंद मात्रिक छंद है। अब सही जोड़ी बनाना था आपको, सही जोड़ी का ये था अ और ब को मिलान करना था। तो जैसे पहला है मैं आहुति बनकर देखा, तो ये क्या है, इसको अग, अज्ञेय से मिलाना था आपको। दूसरा है मन की एकाग्रता, तो इसको मिलाना था पंडित बालकृष्ण भारद्वाज से। इसके बाद तीसरा है आपका बेटियां पावन दुआएं हैं, तो अजहर हाशमी का ये है। उसके बाद में वीर रस जो है ये उत्साह है, उत्साह से मैच कर देना है आपको। और दो वर्णों का योग जो होता है ट्वेंटी फोर होता है, तो हमने सारा यहाँ पे मैच कर दिया। आज ये पांचवें क्वेश्चन के आंसर्स देख लेते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन आपका जो पूछा गया है, मीठे फल का आनंद लेने वाला कौन है, तो ये गूंगा है। और सुजान सिंह कौन थे, तो इस सुजान सिंह पंजाबी भाषा के विख्यात साहित्यकार थे। उसके बाद में भगिनी निवेदिता के गुरु का नाम क्या था, तो उनका नाम था परमहंस। और उसके बाद में रचना की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, तो वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। और रस के कितने अंग होते हैं, तो रस के चार अंग होते हैं। तो ये था आपका एक एक नंबर के आंसर। अब दो नंबर के क्वेश्चन देखते हैं। पारस में कौन सा गुण पाया जाता है, अथवा आया था बाल बालक राम का मुख सौंदर्य कैसा है।
इसके बाद में सातवां क्वेश्चन है, कोयल को उसके किस गुण के कारण पसंद किया जाता है। सबसे पहले तो आपको छठा क्वेश्चन का जो आंसर है आराम से बता सकते हैं, पारस में कौन सा गुण पाया जाता है, तो पारस जिस किसी को भी छूता है वो उसको सोना बना देता है, ठीक है, तो आप ऐसा लिख सकते थे। चलिए अब सातवां क्वेश्चन का अथवा की बात करें, कवि ने बादलों को कहाँ घिरते देखा है। आठवां क्वेश्चन की बात करें तो बसंत के आने पर कौन तान भरने लगता है, अथवा आया था कवि चट्टानों की छाती से क्या निकालने के लिए कह रहा है। नौवां क्वेश्चन है, लोहा किसकी श्वास से भस्म हो जाता है, और अथवा में आया था दयामयी माता के तुल्य किसे माना गया है। दसवें क्वेश्चन की बात करें तो चलने के पूर्व बटोही को क्या करना चाहिए, अथवा में आया था कवि नरेश मेहता ने रुकने को किसका प्रतीक माना है, उसको लिखना है आपको। ग्यारहवा है हिंदी गद्य साहित्य की प्रमुख विधाओं के नाम आपको लिखने हैं, अथवा में आया था हिंदी गद्य साहित्य की अन्य गौण विधाओं के नाम लिखिए। इसके बाद में आप नेक्स्ट में आ जाइए तो बारहवां क्वेश्चन पूछा गया, देहाती बूढ़ा कमाल पाशा के पास क्यों गया था, अथवा में आया था महर्षि वेद व्यास क्यों प्रसिद्ध हैं। तेरहवां क्वेश्चन पूछा गया है, महाराणा लाखा ने कौन सी प्रतिज्ञा की थी, और अथवा में आया था ज्वाला प्रसाद ने मोहन से क्या कहा। इसके बाद आ जाइए चौदहवें क्वेश्चन पे, तो विषैले तालाब के नज़दीक युधिष्ठिर ने क्या देखा, अथवा में आ जाइए तो अथवा का क्वेश्चन था इसमें जो है ज्ञान और दीपक के अपर, आपसी संबंध लिखने हैं आपको। पंद्रहवा क्वेश्चन है, वाक्य को निर्देश अनुसार परिवर्तित करना है, तो अशोक राजनगर में रहता है, इसको प्रश्नवाचक चिन्ह में बदलना है, तो अशोक कहाँ रहता है ये भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद में गीता रामपुर में रहती है, इसको निषेधवाचक वाक्य में कन्वर्ट करना है। अथवा में आया था वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, रामू को फेल होने की आशा है, रामू को फेल होने की आशा है। और दूसरा है आपका पुरुषोत्तम की पत्नी अच्छा थी, तो यहाँ तो पुरुषोत्तम की पत्नी अच्छी थी, इस तरह से भी आप इसको लिख सकते हैं। सोलहवें क्वेश्चन की बात करें, प्रबंध काव्य एवं मुक्तक काव्य में अंतर लिखिए, कोई भी दो लिखने हैं। अथवा है रस की परिभाषा दीजिए। उसके बाद में सत्रहवां है अमरनाथ एक सच्चा मित्र है, क्यों कहा गया है ये आपको बताना है। अथवा में आया था जीवन में बेटियों का महत्व विषय पर अपने विषय पे अपने विचार आपको लिखने हैं। अठारहवां क्वेश्चन पूछा गया संधि और समास में कोई तीन अंतर स्पष्ट कीजिए, तो इसको टेबल बना के आप लिखना, एक तरफ संधि एक तरफ समास और आमने सामने अंतर लिख देना, उसमें पूरे नंबर मिलते हैं। अर्थ के आधार पर वाक्यों के कितने भेद होते हैं, नाम लिखने हैं आपको। अब इसके बाद आ जाइए उन्नीसवें क्वेश्चन पे, अन्योक्ति अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। अथवा में आया था गीतिका छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। बीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो बीसवें में आया रीतिकाल की कोई दो विशेषताएं लिखिए तथा रीतिकाल के कोई दो कवियों के नाम तथा उनकी एक एक रचनाएं लिखिए। अथवा में आया था भारतेंदु युग की कोई दो विशेषताएं लिखिए तथा भारतेंदु युग के दो कवियों के नाम तथा उनकी एक एक रचना लिखिए। इक्कीसवां क्वेश्चन पूछा गया था नाटक और एकांकी में कोई चार अंतर लिखिए, पिछले साल भी आया था। अथवा की बात करें यात्रा व्रत किसे कहते हैं, कोई दो लेखकों के नाम एवं उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। बाईसवां क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया है आपसे बिहारी अथवा सूरदास की काव्यगत विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। दो रचनाएं उनकी लिखनी है, भावपक्ष कलापक्ष दोनों लिखना है और साहित्य में उनका स्थान कौन सा है वो भी लिखना है। तेईसवें क्वेश्चन की बात करें तो कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर अथवा हरिकृष्ण प्रेमी का साहित्यिक परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर दीजिए। तो यहाँ पे दो रचनाएं उनकी भी लिखनी है, दो भाषा शैली बतानी है और साहित्य में स्थान उनका बताना है। चौबीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो आपका जो पद्यांश है ये है, साई इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूँ साधु ना भूखा जाए। तो ये है आपका। अथवा मैं जो दूसरा आया था, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, पुस्तकों में है नहीं छपी छापी गई इनकी कहानी, हाल इनका ज्ञात होता है ना औरों की जबानी। तो ये आपको इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। पच्चीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसी एक गद्यांश की व्याख्या संदर्भ प्रसंग सहित कीजिए। तो यहाँ पे परंपरा आधुनिकता को आधार देती है, उसके शुष्क और नीरस बुद्धि विलास बनाने से बचती है, उनके प्रयासों का अर्थ देती है, उनके असंत और विशृंखल उन्माद से बचाती है। परंपरा और आधुनिकता ये दोनों परस्पर विरोधी नहीं, परस्पर पूरक हैं। अथवा मैं आया था, गांव का आदमी निरक्षर भले ही हो लेकिन सुसंस्कृत रहा है, वह विश्वास पर बिक जाता है, धर्म पर झुक जाता है और सबको सहता है पर शिकायत नहीं करता, उसकी सबकी सुनता है पर अपनी ओर से कुछ नहीं कहता। वह कभी थक कर नहीं बैठता, झुककर नहीं चलता और त्याग में से प्राप्ति और परिश्रम में से आनंद पाता आया है। यह है आपका जो व्याख्या करनी है इस गद्यांश दोनों में से किसी एक की। छब्बीसवें क्वेश्चन की बात करें तो आपको क्या है, ये अपठित गद्यांश को पढ़ना है। इसके बाद में इनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इसको आंसर देने हैं। तो कभी कभी लक्ष्य बहुत दूर दिखाई देता है, संदेह होने लगता है कि इस लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे या नहीं। कई बार लक्ष्य प्राप्ति के लिए इनके प्रयास करने पर भी असफलता मिलती, अनेक प्रयास करने पर भी असफलता मिलती है। इससे मन में निराशा का भाव जागृत हो जाता है। निराशा से प्रसन्नता और शांति नष्ट हो जाती है। आशा उत्साहित आशा उत्साहित करती है। निराशा का भाव अकेले नहीं आता, निराशा का भाव अकेले नहीं आता, उसके साथ हीनता की भावना जन्म का जन्म होता है, असुरक्षा का भाव आता है, तनाव का बवंडर आ जाता है और मन उत्साहहीन हो जाता है। मन में निराशा को नहीं, आशा को बसाना चाहिए। तो उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक आपको लिखना है। तो हम कह सकते हैं इसका जो उचित शीर्षक है, कभी कभी लक्ष्य बहुत दूर दिखाई संदेह होने लगता है लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, कई बार लक्ष्य नहीं ऐसा। तो आप इसमें इस गद्यांश का जो शीर्षक है वो आप अपनी ये भी लिख सकते हैं कि भावना, और दूसरा लिख सकते हैं आप लक्ष्य, तीसरा लिख सकते हैं आशा और निराशा, और चौथा जो बेस्ट आएगा वो मन आपका जो है वो आपका बेस्ट रहेगा। इसका जो शीर्षक है मन के भाव या मन की सोच भी लिख सकते हैं। निराशा के साथ अन्य कौन कौन सी बुराइयां आती है, तो हमने बताया था निराशा से प्रसन्नता और शांति नष्ट हो जाती है, ठीक है। इससे क्या हो जाता है, निराशा का भाव अकेले नहीं आता, उसके साथ हीनता की भावना जन्म लेती है, और असुरक्षा का भाव आता है और तनाव का भावंडर भी आता है, मन उत्साहहीन हो जाता है, ठीक है।
निराशा शब्द का विलोम शब्द लिखिए, तो निराशा का आशा हो जाएगा और उपयुक्त गद्यांश का आपको शीर्षक लिखना है। उसके बाद सत्ताईसवें क्वेश्चन की बात करें तो इसमें पूछा गया परीक्षा की तैयारी के लिए अन्य पुस्तक खरीदने हेतु अपने पिताजी को पत्र लिखिए जिसमें रुपये पाँच सौ मांगने का आ, मांगने का लिखना है आपको। अथवा में है शाला प्राचार्य को स्थान स्थानांतरण प्रमाण पत्र टीसी यानी कि ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र आपको लिखना है, यानी प्रार्थना पत्र लिखना है। अट्ठाईसवां और लास्ट क्वेश्चन इसी का जो है उसको देख लेते हैं। तो निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर सारगर्भित निबंध लिखना है आपको। तो इसमें क्या है आपका विद्यार्थी और अनुशासन बहुत बार पूछा गया है, पर्यावरण प्रदूषण बहुत बार रिपीट हुआ है, स्वच्छता अभियान भी बहुत बार रिपीट हुआ है, आतंकवाद भी बहुत बार रिपीट हुआ है और विज्ञान एक अभिशाप भी बहुत बार रिपीट हुआ है। लास्ट ईयर में इसमें से दो तीन तीन आए थे सेम या ब, अब इसका ब पार्ट आ गया। निम्नलिखित में किसी एक विषय पर रूपरेखा लिखिए। जनसंख्या वृद्धि, वृक्षारोपण, मेरा देश महान, विज्ञान की प्रगति, ये सभी के सभी आ चुके हैं और बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं। तो आशा करता हूँ ये पूरा क्वेश्चन पेपर मैंने आपको समझाने में कोई गलती नहीं की होगी। बने रहे इस चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर देखें, आपको सभी विषय के जो पेपर है वो मिल जाएंगे। साथ ही साथ टॉपर्स के आंसर शीट भी देखें कि आपको पता चले कि टॉपर्स क्या लिखते हैं या कैसे लिखते हैं ताकि उनके अच्छे नंबर आते हैं। तो आपको उनको ज़रूर देखना चाहिए, एक बार देखने से कुछ बुरा नहीं होगा। और सारे सब्जेक्ट्स के आपको मिल जाएंगे टॉपर्स के answer sheet, question papers A to Z. तो बने रहिए इस चैनल पे, शेयर लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा हो सके। Thank you very much.